एक बार फिर से मेरे इस हिंदी के यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन है। इससे पहले कि मैं आज के टॉपिक पर बात करना शुरू करूँ, मैं चाहूँगी कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाले उपयोगी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप उससे लाभान्वित होते रहें। आज हम लोग बात करेंगे महाकाव्य पर। महाकाव्य हमारे बीए फाइनल में और एमए प्रीवियस में, दोनों में ही सिलेबस में चलता है। महाकाव्य शब्द महत एवं काव्य शब्दों के योग से बना है। महत का संबंध महत जीवन से है। इस प्रकार वह काव्य जिसमें महत जीवन का वर्णन निरूपण हो, महाकाव्य है। काव्य के लिए महत एतदर्थ में महाकाव्य शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग वाल्मीकि रामायण के उत्तरकांड में हुआ है। अपने ही पुत्र लवकुश के मुख से अपनी ही कथा का वर्णन सुनने के बाद राम उनसे पूछते हैं, किम प्रमाणमिदम काव्यम का प्रतिष्ठा महात्मनः? कर्ता काव्यस्य महत क्व चासो मुनि पुंगवः? स्पष्टतः इस श्लोक में तीन प्रश्न किए गए हैं। पहला तो यह कि वह विशाल आकार प्रकार वाला काव्य है। दूसरा यह कि इसके कर्ता महामुनि कौन है। तीसरी बात यहाँ स्वयं प्रतिध्वनित होती है कि इसमें किसी महान व्यक्तित्व के चरित्र की सर्वगुण संपन्न प्रतिष्ठा की गई है। अब हम बात करते हैं महाकाव्य विषयक मान्यताओं पर, जो कि पाश्चात्य और भारतीय दोनों विद्वानों के दृष्टिकोणों से हम देखेंगे, क्योंकि साहित्य में दोनों ही तरह के विद्वानों का हमारे सिलेबस में नाम आता है। साहित्य की प्रत्येक विधा में देश एवं काल के अभिनिवेश से निरंतर परिवर्तन होते रहते हैं। ऐसी स्थिति में उसे किसी एक निश्चित परिभाषा में बाँध पाना नितांत कठिन कार्य है। फिर भी समय समय पर पौर्वात्य एवं पाश्चात्य आचार्यों द्वारा महाकाव्य का स्वरूप निर्धारण किया जाता रहा है। इन विभिन्न विद्वानों के मतों में समन्वय की स्थापना करते हुए एक निश्चित निष्कर्ष पर पहुँचा जा सकता है। गंभीरता से विचार किया जाए तो भारतीय विद्वानों ने जो कहा है, उसी को किंचित परिवर्तन के साथ पाश्चात्य विद्वानों ने प्रस्तुत कर दिया है। महाकाव्य विराट प्रतिभा का परिणाम होते हैं और उनमें युग जीवन का वैविध्य उद्घाटित हुआ करता है, यह सामान्य बात है। महाकाव्य का नाम मतलब ही है महाजोड़ काव्य, महान काव्य, बड़ा काव्य, जीवन के सांगोपांग का चित्रण करने वाला काव्य। संस्कृत के विद्वानों की महाकाव्य विषयक मान्यता। संस्कृत के लक्षण ग्रंथों में महाकाव्य के विभिन्न अंगों का विस्तृत विवेचन किया गया है। सर्वप्रथम आचार्य भामह ने महाकाव्य का विवेचन करके उसके लक्षण इस प्रकार बताए हैं। महाकाव्य में कई सर्ग होने चाहिए। सर्ग को हम अध्याय के रूप में समझ सकते हैं। कहीं इनको उच्छ्वास लिखा गया है, कहीं कांड, कहीं अध्याय, कहीं सर्ग।
उसमें उदात्त चरित्र वाले किसी महापुरुष का नायक रूप में वर्णन रहना चाहिए। उसमें किसी महत्व कार्य का वर्णन होना चाहिए। उसमें श्लिष्ट एवं नागर प्रयोग तथा अलंकारों की योजना रहनी चाहिए। जीवन के विविध रूपों की झांकी प्रस्तुत की जानी चाहिए। पंच संधियों की योजना होनी चाहिए। कथानक का उपयुक्त संगठन होना चाहिए। सांस्कृतिक संबद्धता होनी चाहिए। भामह के पश्चात रुद्रट, हेमचंद्र, दंडी, विश्वनाथ इत्यादि अनेक संस्कृत विद्वानों ने महाकाव्य के लक्षण बताए हैं। संस्कृत के विद्वानों द्वारा बताए गए महाकाव्य के लक्षण इस प्रकार गिने जा सकते हैं। महाकाव्य को सर्गबद्ध होना चाहिए। उसका नायक धीरोदात्त अथवा देवता होना चाहिए। यह आठ सर्गों से बड़ा तथा अनेक वृत्तों से युक्त होना चाहिए। महाकाव्य की कथा इतिहास सम्मत होनी चाहिए। श्रृंगार, वीर और शांत रसों में से कोई एक रस अंगी हो। प्रकृति वर्णन के रूप में नगर, नदी, पर्वत, नाले, सूर्योदय, सूर्यास्त इत्यादि का वर्णन होना चाहिए। भारतीय विद्वानों की इस चर्चा के पश्चात हम पाश्चात्य विद्वानों की महाकाव्य विषयक मान्यता पर गौर करेंगे। पाश्चात्य विद्वानों में अलग अलग ढंग से अपनी मान्यताएँ देने की कोशिश की गई है। एपिक एंड हेरोइक पोएट्री के लेखक ने महाकाव्य को प्राचीन घटनाओं के चित्रण के लिए एक रूपक के रूप में स्वीकार किया है। उदय देवनांट का कहना है कि महाकाव्यों का आधार प्राचीन घटनाओं पर ही प्रतिष्ठित होना चाहिए, क्योंकि सामयिक घटनाओं की अपेक्षा प्राचीन घटनाओं में प्रभाव ढालने की क्षमता, प्रभाव डालने की क्षमता अधिक होती है और दूसरे कवि इस प्रकार की घटनाओं को अपनाकर कल्पना की ऊँची उड़ान भर सकते हैं। लुकन नाम के प्रसिद्ध आलोचक ने इस बात को अस्वीकार करके यही उचित ठहराया कि उचित घटनाओं को ही, आधुनिक घटनाओं को ही महाकाव्य का आधार बनाना चाहिए। पाश्चात्य साहित्य में महाकाव्य विषयक जो सामान्य तथ्य पाए जाते हैं वे इस प्रकार है। महाकाव्य एक विशाल काय प्रकथन प्रधान काव्य है। नायक युद्ध प्रिय हो तथा पात्रों में शौर्य गुण की प्रधानता अनिवार्य शर्त है। महाकाव्य में केवल व्यक्ति का चरित्र चित्रण ही नहीं होता है, अपितु उसमें संपूर्ण जाति के क्रियाकलापों का वर्णन होना चाहिए। जातिगत भावनाओं की प्रधानता महाकाव्य में होती है। कुछ आलोचकों की सम्मति में महाकाव्यों के पात्र देवता या देवता जैसे ही होते हैं, किंतु लुकन ने पात्रों में केवल मानवीय रूप की प्रतिष्ठा की है। महाकाव्य का विषय परंपरा से प्रतिष्ठित और लोकप्रिय होता है। कथा का संबंध नायक से होता है। शैली में उदात्तता और विराटता तथा उनमें एक ही छंद का प्रयोग होना चाहिए। वस्तुतः भारतीय विद्वानों और पाश्चात्य विद्वानों की इन परिभाषाओं में विशेष अंतर नहीं है। एवर क्रोम्बी ने महाकाव्य के संबंध में जो बात कही है, वह भी महत्वपूर्ण है। वृहदाकार वर्णनात्मक प्रबंधत्व के कारण ही कोई रचना महाकाव्य नहीं बन जाती है।
महाकाव्य उसी प्रबंध को कहेंगे जिसकी शैली महाकाव्योचित हो और जिसमें कवि की कल्पना और विचारधारा का उदात्त रूप दिखाई पड़े। उसके अनुसार महाकाव्य में कोई ऐसी बात नहीं होनी चाहिए जो अगंभीर और महत्वहीन हो। सीएम बाबरा ने महाकाव्य में दो बातें महत्वपूर्ण बताई है। महाकाव्य को वृहत वर्णनात्मक प्रबंध होना चाहिए, उसमें गंभीर और महत्वपूर्ण घटनाओं का वर्णन होना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि पात्रों के महत्वपूर्ण और क्रियाशील जीवन पक्ष का उद्घाटन रहना चाहिए। महाकाव्य में रंजन तत्व भी आवश्यक है। हृदय में आत्मगौरव का संचार करने वाली घटनाओं का समावेश हो। ये बातें सीएम बाबरा ने बलपूर्वक बताई हैं। अब हम तुलना करके देखते हैं कि इन दोनों तरह के साहित्य युगों के साहित्य, दो देश काल परिस्थितियों के साहित्यकारों और आलोचकों के मतों में कितनी समानता है। भारतीय और पाश्चात्य विद्वानों की परिभाषा और महाकाव्य के लक्षणों में कोई विशेष अंतर नहीं है। प्राय सभी विद्वानों ने कथा की गंभीरता, घटनाओं के वर्णन और शैली की उदात्तता पर बल दिया है। आज परिस्थिति बदल गई है और रही सही भी बदलने को है। पुराने महाकाव्य के मानदंड समय के साथ फीके पड़ गए हैं और उनके स्थान पर नए मानदंड स्थान पा रहे हैं। दूसरी बात यह है कि समय की परिवर्तनशीलता ने कवि के कौशल में भी परिवर्तन ला दिया है। प्राचीन मानदंडों के बंधन को आज के कवि की प्रतिभा स्वीकार नहीं कर पा रही है। यदि उन्हीं प्राचीन लक्षणों को ही सही और श्रेष्ठ मान ले तो कामायनी, साकेत और प्रिय प्रवास तो महाकाव्य हो ही नहीं सकते। अपितु प्राचीन ग्रंथ रामचरित मानस भी महाकाव्य नहीं ठहरेगा। आज की बदलती हुई परिस्थितियों में हमें महाकाव्यों संबंधी हरिचरण शर्मा की समीक्षा और मूल्यांकन में संकेतित महान कथानक, महान चरित्र और महान एवं उदात्त शैली तीन बातों को मान लेना चाहिए। अतः आज इन बदलती हुई परिस्थितियों में केवल ये बातें ही महाकाव्यों को परखने के लिए आवश्यक है। महान कथानक, महान चरित्र, गरिमामय शैली और प्रभावान्विति। प्राचीन काल से लेकर आज तक सभी भाषाओं में महाकाव्यों की सृष्टि हुई और हो रही है। हिंदी साहित्य भी सृष्टि में अपना पूर्ण योगदान दे रहा है। हिंदी में जो महाकाव्य लिखे जा रहे हैं, वे समय की परिवर्तित स्थिति की सूचना देते चलते हैं। समय के पलटने के साथ साथ महाकाव्यों में नई योजनाएँ दिखाई दे रही हैं। अब हम बात करते हैं हिंदी के आधुनिक काल के विद्वानों की दृष्टि में महाकाव्य का स्वरूप। काव्य रचना की परस, परंपरा सदैव रूढ़िबद्ध होकर नहीं चलती। कवि स्वयं में स्वतंत्र और स्वच्छंद होता है। कवि का मतलब ही है, जहाँ ना पहुँचे रवि, वहाँ पहुँचे कवि। ये अपने विचारों में स्वच्छंदता रखते एक प्रकाश और रवानगी होती है। इसके परिणाम स्वरूप उनकी रचनाएँ सदैव शास्त्र मत का अक्षरशः पालन करके चले यह आवश्यक नहीं है। पहले रचनाएँ होती हैं और फिर उनके आधार पर लक्षण ग्रंथों का प्रणयन होता है। अस्तु हिंदी साहित्य में आधुनिक काल में अनेक ऐसी काव्य रचनाओं का प्रणयन हुआ जो है तो महाकाव्य ही, किंतु महाकाव्य की कसौटी हमारे प्राचीन आचार्यों ने बनाई है, उन पर वो खरी नहीं उतरती। अस्तु आधुनिक काल के समीक्षा प्रवरों ने पुनः नई दृष्टि से, नई दृष्टि से महाकाव्य के स्वरूप का निरूपण और विवेचन किया है। यहाँ प्रमुख विद्वानों के मतों का उल्लेख करते हुए हम आधुनिक काल की महाकाव्य विषयक धारणा को प्रस्तुत करेंगे। आचार्य शुक्ल के अनुसार महाकाव्य के लक्षण में प्रबंध काव्य में उन्होंने मानव जीवन का एक पूर्ण दृश्य होना अनिवार्य माना है। शुक्ल जी आधुनिक काल के आचार्यों में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं, इसलिए उनके बताए लक्षण माने जाने लायक हुए हैं। उनके अनुसार उसमें घटनाओं की संबद्ध श्रृंखला और स्वाभाविक क्रम के ठीक ठीक निर्वाह के साथ साथ हृदय को स्पर्श करने वाले नाना भावों का रसात्मक अनुभव कराने वाले प्रसंगों का समावेश होना चाहिए। उसके लिए घटना चक्र के अंतर्गत ऐसी वस्तुओं और व्यापारों का प्रतिबिंबवत चित्रण होना चाहिए जो पाठकों के हृदय में रसात्मक तरंगे उठाने में समर्थ हो। इसके बाद छायावादी आलोचक, सौष्ठववादी आलोचक नंद दुलारे वाजपेयी का मत। आचार्य वाजपेयी जी ने अपने आधुनिक साहित्य में आख्यान काव्य विवेचन के संदर्भ में कामायनी को युग का सर्वोत्कृष्ट महाकाव्य कहा है, परंतु प्रतिनिधि महाकाव्य नहीं। प्रतिनिधि महाकाव्य पूर्ण प्रफुल्ल सांस्कृतिक विकास को प्रस्तुत करता है, जो कामायनी अन्य महाकाव्य नहीं कर पाते। तभी तो वाजपेयी जी ने संकेत किया है कि नवीन जीवन परिस्थितियों के भीतर नए मानव व्यवहार के चित्र के साथ पूर्व और पश्चिम की आध्यात्मिक और बुद्धिवादी संस्कृतियों के समन्वय की जो उदात्त कल्पना, महान संकल्पना और विस्तृत प्रयास कामायनी में दिखाई देता है, वह इसे युग का प्रतिनिधि काव्य बना देने के लिए पर्याप्त है। आचार्य वाजपेयी ने महाकाव्य में गांधीर्य का सर्व प्रकारेण महत्व स्वीकार करते हुए उदात्त कल्पना, महान संकल्प और विस्तृत कार्य व्यापार पर सर्वाधिक बल दिया है। उन्होंने इसीलिए कामायनी को नई संस्कृति के नव निर्माण और उसकी नव चेतना का परिचायक महाकाव्य कहा है। आचार्य शुक्ल की अपेक्षा आचार्य वाजपेयी का महाकाव्य के संदर्भ में मत प्रतिपादन कहीं अधिक व्यापक, वैज्ञानिक और प्रभावपूर्ण प्रतीत होता है। सुप्रसिद्ध आलोचक डॉक्टर नगेंद्र का मत। डॉक्टर नगेंद्र महाकाव्य में औदात्य की प्रधानता मानते हैं। उन्होंने अपने ग्रंथ कामायनी के अध्ययन की समस्या में महाकाव्य के मूल तत्व की ओर निर्देश किया है। उदात्त कथानक, उदात्त कार्य अथवा उद्देश्य, उदात्त चरित्र, उदात्त भाव और उदात्त शैली। इस औदात्य तत्व के आलोक में किसी भी महाकाव्य का स्वरूप निर्धारण एवं मूल्यांकन सुकर हो जाएगा।
डॉक्टर शंभुनाथ सिंह का मत। डॉक्टर शंभुनाथ सिंह ने भारतीय और पाश्चात्य विद्वानों के महाकाव्य विषयक मतों का समन्वय करके अपनी मान्यताएँ प्रस्तुत की हैं। उन्होंने महाकाव्य के लक्षणों का निर्देश आंतरिक लक्षण और बाह्य लक्षण के रूप में किया है। उनके अनुसार ये दोनों प्रकार के लक्षण इस प्रकार हैं। आंतरिक लक्षण, महाकाव्य में किसी महान घटना का वर्णन होना चाहिए। उसके कथानक में नाटकीय अन्विति हो तो ठीक है, न हो तो भी उसे रोमांचक कथा की तरह विश्रृंखलित नहीं हो जाना चाहिए। उनमें कोई न कोई महान उद्देश्य अवश्य होना चाहिए, चाहे वह उद्देश्य राष्ट्रीय हो या नैतिक, धार्मिक हो या दार्शनिक, मानवीय हो या मनोवैज्ञानिक। तीसरा, उसमें प्रभावान्विति होनी चाहिए, चाहे यह नाटकीय ढंग की प्रभावान्विति हो या रोमांचक कथा के ढंग की अथवा नीति काव्य के ढंग की। अब बात करते हैं डॉक्टर शंभुनाथ सिंह के बाह्य लक्षण जो उन्होंने महाकाव्य के लिए बताए हैं। कथात्मकता और छंदोबद्धता, सर्गबद्धता या खंड विभाजन और कथा का विस्तार, जीवन के विविध और समग्र रूप का चित्रण, नाटक कथा और गीति काव्य के अनेक तत्वों के सम्मिश्रण से संगठित कथानक का निर्माण, शैली की गंभीरता, उदात्तता और मनोहारिता। उपरोक्त विवेचन के उपरांत हम इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि आधुनिक युग में महाकाव्य के पारंपरिक लक्षण अनुपयुक्त हो गए हैं। आधुनिक हिंदी आलोचकों ने और पाश्चात्य नए आलोचकों और विद्वानों ने महाकाव्य की अपेक्षा महान काव्य का नारा लगाया है। एक समय था जब महाकाव्य लिखे जाया करते थे, क्योंकि तब तक जीवन को समग्रता में देखा जाता था। आज जीवन टुकड़ों में हमारे सामने आ गया है। ऐसी स्थिति में महाकाव्यों की तुलना में खंड काव्यों का प्रणयन अधिक हो रहा है। आज प्रबंध काव्य अवश्य लिखे जा रहे हैं, किंतु उनमें जीवन की समग्रता का अभाव है। वे तो किसी प्रसंग अथवा घटना को आधार बनाकर आधुनिक संदर्भ में प्रस्तुत किए जा रहे हैं। कोई किसी नेता के बारे में या किसी अभिनेता के बारे में पद्यात्मक रचना करके उसको महाकाव्य का रूप बेशक दे दे, लेकिन महाकाव्य की उपादेयता इस समय संदिग्ध है। अतः कह सकते हैं कि पारंपरिक लक्षण वर्तमान संदर्भों में उपयोगी नहीं है। आज जीवन की जटिलता को व्यक्त करने में महाकाव्य उपयुक्त नहीं है। कभी रहे होंगे, परंतु पाठ्यक्रम की दृष्टि से इसका विवेचन प्रासंगिक था, जो कि यहाँ किया गया। आशा करती हूँ आज का विवेचन आपके लिए उपयोगी रहेगा। धन्यवाद।